सो हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं PM Vishwakarma yojana के बारे में। इस योजना में कैसे आप आवेदन कर सकते हैं और यहाँ पे आपको किस किस तरह के बेनिफिट्स मिलने वाले हैं, ये सारी चीज़ें आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं। और जिन लोगों को PM Vishwakarma yojana के बारे में नहीं पता है उनकी जानकारी के लिए बता दूं कि इस योजना में आवेदन करने के बाद अगर आप पात्र होते हैं तो आपको पर मंथ पंद्रह हज़ार रुपया भी देखने को मिलेगा और साथ ही साथ इस योजना के जरिए आप पाँच लाख रुपए तक का लोन ले सकते हैं, वो भी पाँच परसेंट के इंटरेस्ट रेट पे। नॉर्मली इस समय बैंकों में आप जाएंगे लोन लेने तो आपको चौदह से पंद्रह परसेंट का ब्याज दर देना पड़ता है, लेकिन अगर आप इस योजना के जरिए लोन लेते हैं तो पहली चीज़ तो आपको काफ़ी आसानी से लोन भी मिल जाएगा और आपका जो इंटरेस्ट रेट होगा वो पाँच परसेंट होगा। तो चलिए फटाफट से ले चलते हैं हम आपको अपने डेस्कटॉप की स्क्रीन पे और समझते हैं कि यहाँ पे कैसे हमें आवेदन करना है। तो दोस्तों इसके लिए सबसे पहले आपको अपने फ़ोन या फिर लैपटॉप में गूगल क्रोम ओपन करना है और यहाँ पे आपको सर्च करना है सी एस सी लॉगिन। और गाइस अगर आप सी एस सी यूजर नहीं हैं तो सिंपली आपको गूगल पे सर्च करना है पीएम विश्वकर्मा। सर्च करने के बाद ये जो पहला वाला वेबसाइट देखने को मिल रहा है, इस वेबसाइट के जरिए आप इस योजना के लिए आवेदन कर सकते हैं। लेकिन अगर आप सी एस सी के थ्रू आवेदन करते हैं तो आपका जो रिजेक्शन के चांसेस होते हैं वो काफ़ी कम होते हैं। तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि अगर आप आवेदन कर रहे हैं तो सी एस सी के थ्रू ही इसका आवेदन करवाएं। तो दोस्तों यहाँ पे आपको क्या करना है, C S C login search करने के बाद सबसे पहले नंबर पे डिजिटल सेवा कनेक्ट देखने को मिल रहा है, यहाँ से आपको अपने सी एस सी I D को लॉगिन कर लेना है। दोस्तों लॉगिन करने के बाद यहाँ पे एक सर्च का आइकन देखने को मिल रहा है, सिंपली यहाँ पे आपको सर्च करना है पीएम स्पेस भी। इतना सर्च करने के बाद यहाँ पे आपको पीएम विश्वकर्मा देखने को मिल जाएगा। सिंपली क्या करना है, आपको इस वेबसाइट पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो सिंपली क्या करना है, आपको लॉगिन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे सी एस सी लॉगिन पे आपको क्लिक करना है और इसके बाद ये जो सेकंड नंबर का ऑप्शन दिया हुआ है रजिस्टर आर्टिसंस, इस पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद रजिस्टर now लिख के यहाँ पे यस नो का ऑप्शन आ रहा है, तो सिंपली यहाँ पे नो करना है और दूसरे वाले ऑप्शन में भी आपको नो करना है। नो करने के बाद सिंपली आपको कंटिन्यू वाले बटन पे क्लिक करना है। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको अपना आधार लिंक मोबाइल नंबर डालना है और जी वाले कॉलम में आपको अपना आधार कार्ड नंबर डालना है और यहाँ पे कैप्चा कोड डालने के बाद जी वाले ऑप्शन को आपको टिक करना है और टिक करने के बाद सिंपली आपको कंटिन्यू वाले बटन पे क्लिक करना है। कंटिन्यू करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। यहाँ पे आपका जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है जो आधार से लिंक है उस पर एक ओटीपी देखने को मिलेगा। तो सिंपली यहाँ पे आपको अपना ओटीपी डालना है और ओटीपी डालने के बाद आपको कंटिन्यू वाले बटन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपका आधार कार्ड नंबर शो कर देगा और नीचे जो चेकबॉक्स दिया हुआ है सिंपली आपको इस पर क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद वेरीफाई बायोमेट्रिक वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद सिंपली आपको फिंगरप्रिंट के जरिए यहाँ पे अपने फिंगर को स्कैन करना है। स्कैन करने के तुरंत बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा।
दोस्तों यहाँ पे फुल नेम में आप देख सकते हैं आपका जो पूरा नाम है वो दिखा दे रहा है और ये फादर स्पाउस नेम में आपके पिताजी का नाम यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ दिखा दे रहा है। यहाँ पे मैरिटल स्टेटस है, तो यहाँ से अगर आप मैरिड है तो मैरिड सेलेक्ट करेंगे, अगर आप अनमैरिड हैं तो यहाँ से अनमैरिड सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पे जेंडर ऑटोमेटिकली ये सेलेक्ट कर लेगा। इसके बाद यहाँ पे कैटेगरी का ऑप्शन दिया हुआ है, तो यहाँ से आप अपने कैटेगरी को सेलेक्ट कर लेंगे, general, S C, S T, O B C जो भी आप हैं। इसके बाद दिव्यांगजन का ऑप्शन दे रहा है, तो अगर आप दिव्यांग हैं तो यहाँ पे यस करना है, नहीं है तो सिंपली आपको नो करना है। अगर आप दिव्यांगजन नहीं हैं तो ये वाले ऑप्शन को भी आपको फिल नहीं करना है। यहाँ पे ऑप्शन दे रहा है कि क्या आप अपने ही स्टेट में कोई बिजनेस करते हैं, तो अगर करते हैं तो हाँ करेंगे, नहीं करते हैं तो नो करेंगे। यहाँ पे दे रहा है क्या आप अपने ज़िले में ही कोई काम करते हैं, तो यहाँ पे अगर आप ज़िले में ही कोई बिजनेस कर रहे हैं तो यस करेंगे, अगर नहीं कर रहे हैं तो नो करेंगे। यहाँ पे माइनॉरिटी का ऑप्शन दिया हुआ है, तो अगर आप माइनॉरिटी हैं तो यस नो करेंगे और यहाँ से आप अपनी माइनॉरिटी के रिलीजन को सेलेक्ट कर लेंगे। दोस्तों इसके नीचे कंटेक्ट डिटेल्स का ऑप्शन दे रहा है, जहाँ पे आपका मोबाइल नंबर ऑटोमेटिकली दिखा देगा, यहाँ पे आपका आधार कार्ड नंबर दिखा देगा और यहाँ पे आपको अपना पैन कार्ड नंबर डालना है जो कि ऑप्शनल है। अगर आपके पास पैन कार्ड है तो डाले, नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है, ऐसे भी चल सकता है। पैन कार्ड नंबर डालने के बाद नीचे यहाँ पे फैमिली डिटेल्स का ऑप्शन देखने को मिल रहा है, जहाँ पे आपका जो राशन कार्ड है वो राशन कार्ड नंबर यहाँ पे ऑटोमेटिकली दिखा देगा। तो अगर आपके घर का कोई मेंबर है जिसका राशन कार्ड में नाम नहीं है और आप उसको भी इस योजना से जोड़ना चाहते हैं तो यहाँ पे नीचे ऐड रो का ऑप्शन दिया हुआ है, इस ऐड रो पे क्लिक करके आप अन्य मेंबर्स को भी जोड़ सकते हैं जो कि आपके राशन कार्ड में न हो। दोस्तों देख सकते हैं जैसे ही मैं यहाँ पे ऐड रो का ऑप्शन कर रहा हूँ तो यहाँ पे नीचे दिखा दे रहा है एक ऑप्शन, तो इसमें आपको नाम भरना है जिस भी फैमिली मेम्बर को आप यहाँ पे ऐड करना चाहते हैं, यहाँ पे रिलेशनशिप डालना है और यहाँ पे आपको उनका आधार कार्ड नंबर डालना है। इतना डालने के बाद ये ऑटोमेटिकली यहाँ से उस मेंबर को भी ऐड कर लेगा। दोस्तों इसके नीचे आधार एड्रेस का ऑप्शन दे रहा है, तो आपके आधार कार्ड पे जो भी एड्रेस दिया रहेगा वो एड्रेस यहाँ से ऑटोमेटिकली आ जाएगा। स्टेट भी यहाँ पे दिखा देगा। यहाँ से आपको अपने डिस्ट्रिक्ट को सेलेक्ट करना है। डिस्ट्रिक्ट यहाँ से सेलेक्ट करेंगे, पिन कोड यहाँ पे ऑटोमेटिकली आपका देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे पूछ रहा है कि आपका जो करंट एड्रेस है वो सेम एज आधार एड्रेस है, यानी कि आपका जो आधार पे एड्रेस है उसी जगह पे आप वर्तमान में भी रहते हैं। तो अगर रहते हैं तो यहाँ पे टिक करेंगे, या फिर नहीं रहते हैं तो अदर एड्रेस डालना है तो नीचे अदर पे क्लिक करके अदर एड्रेस भी डाल सकते हैं। हालांकि मेरा जो आधार और करंट एड्रेस है दोनों सेम है, तो मैं simply same as Aadhaar address tick करूँगा। यहाँ पे पूछ रहा है कि क्या आप ग्राम पंचायत के अंडर आते हैं, तो अगर आप ग्राम पंचायत के अंडर आते हैं तो सिंपली आपको यस करना है। यस करने के बाद यहाँ से आपको अपना ब्लॉक सेलेक्ट करना है। ब्लॉक सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे ग्राम पंचायत का ऑप्शन दे रहा है, जहाँ से आपको अपना ग्राम पंचायत सेलेक्ट करना है। ग्राम पंचायत सेलेक्ट करने के बाद नीचे आपको प्रोफेशन और ट्रेड डिटेल्स का ऑप्शन देखने को मिल जा रहा है, तो आप किस तरह का काम करते हैं वो चीज़ें यहाँ पे आपको भरना है।
तो इसमें देख ले के बहुत सारे ऑप्शंस दिए हुए हैं, आर्मर का, बार्बर का, boat maker, carpenter, doll and toy maker, fish net maker. तो जो भी इनमें से आपका पेशा हो वो पेशा यहाँ से आप सेलेक्ट कर लेंगे। जहाँ पे आपको अपना प्रोफेशन सेलेक्ट करने के बाद सब ट्रेड का ऑप्शन दे रहा है, तो अगर सब ट्रेड आप में खुल रहा है तो यहाँ से कुछ भी ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हैं। सब ट्रेड नहीं खुल रहा है तो कोई इशू नहीं है। यहाँ पे सिंपली एक डिक्लेरेशन दे रहा है, इसको आपको टिक करना है। टिक करने के बाद पूछ रहा है कि आपका जो बिजनेस एड्रेस है वो आपके आधार एड्रेस पे ही है, यानी कि आपका जो दुकान या फिर जो भी संस्था है जिसमें आप काम करते हैं वो आपका आधार पे जो एड्रेस है वहीं पर है या फिर कुछ अलग है। तो अगर वहीं पर है तो सेम एज आधार एड्रेस करेंगे, या फिर करंट एड्रेस की जगह पे है तो करंट एड्रेस करेंगे, या फिर अदर है तो अदर पे टिक करके यहाँ पे आप उस जगह के डिटेल्स को भर देंगे। हालांकि मेरे केस में यहाँ पे सेम एज आधार एड्रेस है तो मैं इसको टिक करूंगा। इसके बाद सिंपली आपको सेव करना है और सेव करने के बाद नेक्स्ट वाले बटन पे क्लिक करना है। नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पे सेविंग बैंक डिटेल्स का ऑप्शन देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे नेम ऑफ बैंक का ऑप्शन दिया हुआ है, जहाँ पे आप अपने बैंक का नाम सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पे आईएफएससी कोड डाल के आप सर्च करेंगे और यहाँ पे आईएफएससी कोड के साथ साथ आपका ब्रांच भी देखने को मिलेगा, उसको सेलेक्ट करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको अपना अकाउंट नंबर डालना है और यहाँ पे आपको अपना अकाउंट नंबर दोबारा से इंटर करना है। बैंक डिटेल्स भरने के बाद नीचे आपको क्रेडिट सपोर्ट का ऑप्शन देखने को मिल जा रहा है। यहाँ पे साफ साफ देख सकते हैं लिखा हुआ है do you want credit support. अगर आप एक लाख रुपए तक का लोन लेना चाहते हैं, वो भी सिर्फ पाँच परसेंट के इंटरेस्ट रेट पे, जो कि आपको पंद्रह महीने के अंदर पेड करना होगा, तो इसके जरिए आप ले सकते हैं। या फिर अगर दो लाख का लेना चाहते हैं तो इसको भी पाँच परसेंट के इंटरेस्ट रेट पे आपको तीस महीने के लिए देखने को मिल जाएगा। तो अगर आप लेना चाहते हैं तो सिंपली इस पर क्लिक करके यहाँ पे डिटेल्स भरेंगे। नहीं लेना चाहते हैं तो मे भी लेटर कर देंगे, बाद में आपको जब ज़रूरत हो तो यहाँ से आप फिल कर सकते हैं। इसके नीचे डिजिटल इंसेंटिव डिटेल्स का ऑप्शन देखने को मिल रहा है। तो अगर आप डिजिटली एक्टिव हैं, यानी कि फ़ोन पे, गूगल पे ये सब चीज़ें यूज़ करते हैं, तो यहाँ पे सिंपली यस करना है। और यस करने के बाद ये जो ऐड रो का ऑप्शन दे रहा है, इस पर क्लिक करके यहाँ पे आपको अपना यूपीआई आईडी डालना है। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने अपना यूपीआई आईडी डाल दिया है। इसके बाद सिंपली आपको सेव करना है और सेव करने के बाद आपको नेक्स्ट वाले बटन पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पे आपको स्कीम बेनिफिट्स का ऑप्शन देखने को मिल जा रहा है। तो अगर आप स्किल ट्रेनिंग के लिए एलिजिबल होंगे तो पाँच दिन का यहाँ पे स्किल ट्रेनिंग आपको दिया जाएगा। और साथ ही साथ अगर आप एडवांस स्किल ट्रेनिंग लेना चाहते हैं तो पंद्रह दिन का स्किल ट्रेनिंग आपको देखने को मिलेगा। साथ ही साथ यहाँ पे आप स्किल ट्रेनिंग ले लेते हैं और वहाँ से स्किल गेन कर लेते हैं और उसी स्किल पे आप कोई बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हैं तो गवर्नमेंट आपको अपनी तरफ से पंद्रह हज़ार रुपये देगी, जिसके जरिए आप कोई भी अपना बिजनेस स्टार्ट कर सकते हैं। दोस्तों इसके नीचे मार्केटिंग सपोर्ट का ऑप्शन देखने को मिल रहा है। तो मान लीजिए अगर आपने कोई बिजनेस स्टेब्लिश कर लिया और आपको मार्केटिंग सपोर्ट के लिए भी कुछ फंड चाहिए तो इनमें से आप ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे। आपको जिस तरह का भी मार्केटिंग सपोर्ट चाहिए इस पर आपको क्लिक करना है। जो भी ऑप्शन आप सेलेक्ट करना चाहते हैं वो सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद आपको सिंपली सेव कर देना है। सेव करने के बाद आपको नेक्स्ट वाले बटन पे क्लिक करना है। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको डिक्लेरेशन का ऑप्शन देखने को मिल रहा है। तो सिंपली आपको यहाँ पे चेक बॉक्स में टिक करना है और टिक करने के बाद सबमिट वाले बटन पे क्लिक करना है।
इसके बाद आपका जो फॉर्म है वो सबमिट हो जाएगा। तो यहाँ से आपको इस एप्लीकेशन नंबर का फोटो खींच लेना है। इसके बाद डन वाले बटन पे क्लिक कर देना है। डन करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं application status review pending by gram panchayat. यहाँ से आपका जो एप्लीकेशन है वो सबमिट कर दिया गया। इसके बाद इसका रिव्यू किया जाएगा ग्राम पंचायत के द्वारा। इसके बाद इसे आगे की तरफ फॉरवर्ड कर दिया जाएगा। दोस्तों इसको स्क्रॉल करके नीचे आएंगे तो यहाँ पे आप साफ साफ देख सकते हैं आधार केवाईसी कंप्लीट हो चुका है, विश्वकर्मा रजिस्ट्रेशन भी कंप्लीट हो चुका है। यहाँ पे रजिस्ट्रेशन के अप्रूवल का वेट है। जैसे ही यहाँ से आपका जो रजिस्ट्रेशन है वो अप्रूव हो जाएगा, इसके बाद आपको स्किल ट्रेनिंग के लिए मेल या मैसेज देखने को मिलेगा। तो दोस्तों ये था pm vishwakarma yojana में आवेदन करने का कंप्लीट प्रोसेस। तो दोस्तों आशा करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो लाइक करो, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करो और ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं फिर अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।